आलू की सब्ज़ी एक ऐसी सब्ज़ी है जिसे शायद ही कोई नापसंद करता होगा। वो मतलब कभी भी दे दो, कुछ भी नहीं है तो आलू की सब्ज़ी बना लो और खा लो। ये मतलब एक सेवियर है और आप कभी भी बना सकते हो। तो आज मैं बनाने वाली हूँ आलू की सब्ज़ी। और आप बोलोगे कि अभी आलू की सब्ज़ी का भी क्या वीडियो डालना है, ये तो सबको ही आता है। हाँ, सबको आता है, लेकिन सबके घर में बनाने का तरीका भी अलग-अलग होता है। तो मैं यहाँ पे जैसी मेरी मम्मी बनाती हैं, जिसकी क्रेविंग्स मुझे होती है स्पेशली सब्ज़ी की, वैसी वाली बना रही हूँ। यहाँ पे मैंने तेल डाला है और जिसमें मैंने डाला है प्याज काट के और डाला है उसमें दो सूखी मिर्ची। यहाँ पे मैंने आलू को पतला पतला वैसे काट लिया है, उसके ऊपर मैंने फिर से डाला है प्याज, थोड़ा सा नमक और हल्दी, और सबको अच्छी तरह से फ्राई कर देंगे। प्याज ना मैंने पहले भी डाला था, फ्राई किया था, और उसके बाद मैंने आलू के साथ भी डाला है क्योंकि उससे ग्रेवी अच्छी बनती है। फिर मैंने ढक के ना उसको पका लिया है। हमको ना आलू को 90% वैसे पका लेना है, थोड़ा सा सॉफ्ट कर देना है। उसके बाद ना हमने यहाँ पे डालेंगे टमाटर। टमाटर को मैंने छोटा-छोटा मतलब स्लाइसेस करके डाल दिया है और उसके बाद सबको मिक्स कर देंगे और फिर उसको ढक के 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। उसको जलाना नहीं है, जस्ट उसको अच्छी तरह से पकाना है। थोड़ा-थोड़ा लग सकता है लेकिन वो कोई बात नहीं, आप उसको अच्छे से मिक्स कर देना तो चला जाएगा। उसके ऊपर ना मैंने अब डाल दिया है पानी और फिर उसको अच्छे से उबाल लेंगे। और फिर डाला है मैंने वहाँ पे धनिया। धनिया बहुत एसेंशियल है, धनिया से ही बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इस सब्ज़ी में। अब हम ना सब्ज़ी को अच्छी तरह से उबलने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पे पानी ना मैंने कुछ ज़्यादा डाला है क्योंकि मुझे थोड़ा सा ग्रेवी वाला इसका जो रहता है ना वो अच्छा लगता है, थोड़ा सा वाटरी वाला। अगर आप चाहते हो कि आपको थोड़ा सूखा खाना है तो कम पानी डालना। देखिए कितनी अच्छी तरह से सब कुछ अच्छे से मतलब बॉईल हो चुका है। अब मैं क्या करूँगी ना, आलू जो पक चुके हैं अब मैं उसको मैश कर दूँगी। आलू को मैश करने से ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी होती है और थिक बनती है, जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जैसे मेरे पास मतलब मैंने क्या किया, करसी की मदद से ही मैंने उसको मैश कर दिया है। अगर आपके पास पोटैटो मैशर हो या फिर आप ग्लास से भी उसको अच्छी तरह से मैश कर सकती हो। ये देखिए कितनी थिक लग रही है और कितनी अच्छी लग रही है। आप यकीन नहीं मानोगे, इतनी सिंपल सब्जी है, कुछ नहीं डाला है, लेकिन चार पाँच रोटी मैं खा गई इसके साथ। आप ना ये सब्जी पराठे के साथ खाइएगा, सिंपल पराठा जो घी वाला होता है ना उसके साथ ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो अब मैं बनाने जा रही हूँ dragon fruit का शेक, जिसके लिए मैंने एक dragon fruit लिया है। और dragon fruit को देखने से ऐसे लगता है कि हाँ इसको पील कैसे करते हैं, बहुत ही मुश्किल होगा। बिल्कुल नहीं, बहुत ही इजी है dragon fruit को पील करना। कुछ नहीं करना है, सबसे पहले हमको क्या करना है ना, dragon fruit का ऊपर का हिस्सा और नीचे के हिस्से को हमको काट लेना है और उसके बाद कहीं से भी बीच से एक चीरा लगा देना है। और फिर क्या करना है ना, उसी जो चीरे की मदद से हम इसको ऐसे पूरी तरह से निकाल पाएंगे। आप देख सकते हैं मैं किस किस तरह से काट रही हूँ। देखिए अब मैं यहाँ पे एक छोटा सा चीरा लगा दूँगी इस तरह से। और उसके बाद उसी चीरे के बगल से एक स्किन को थोड़ा सा निकाल के फिर पूरी तरह से हम dragon fruit को अच्छी तरह से छील सकते हैं। देखिए कितना इजी है। ये वाला पिंक वाला जो dragon fruit है, dragon fruit एक्चुअली दो कलर का आते हैं, एक आता है वाइट कलर का और एक आता है ये पिंक कलर का। दोनों ही बहुत अच्छे हैं, लेकिन कहते हैं कि पिंक कलर वाला जो dragon fruit है ना, उसमें आयरन की मात्रा कुछ ज़्यादा होती है। तो अगर आपको दो dragon fruit से उसमें से आपको सेलेक्ट करना हो तो आप पिंक वाला ही कीजिएगा, क्योंकि ये ज़्यादा अच्छा होता है। तो अब मैं क्या करूँगी, इसको स्लाइसेस में इस तरह से मैंने काट दिया है। अब कोई भी शेप दे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हम इसका शेक ही बनाने वाले हैं। dragon fruit काटने के बाद हाथ इतने अच्छे लगते हैं ना, लाइक पिंक पिंक कलर। मैं ना थोड़ा बहुत लिप्स में भी लगा लेती हूँ एज ए लिप कलर, बहुत अच्छा लगता है। तो अब मैं क्या करूँगी ना, मैंने एक जूसर लिया है। अब ना मैं उसमें डाल दूँगी दूध। यहाँ पे मैंने लिया है दो ग्लास दूध, क्योंकि मैं दो ग्लास ही बनाने वाली हूँ, मैं और मेरी बेटी के लिए, दोनों के लिए। आप लोग आपके घर में जितने लोग हैं उस हिसाब से आप दूध डाल देना। यहाँ पे मैंने डाल दिया है dragon fruit जो मैंने काट के रखा था, और उसके ऊपर मैं यहाँ पे चीनी डाल दूँगी। यहाँ पे मैंने चीनी को पीस के रखा हुआ था तो वो मैं डाल दूँगी। आप चाहे तो इसमें गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हो या फिर आप हनी भी डाल सकते हो, उससे भी बहुत अच्छा लगेगा। लेकिन मैंने यहाँ पे डाला है चीनी, ये पीसी पिसी हुई चीनी है। मैंने बस इसको मिक्सचर में पहले ग्राइंड करके रख दिया था, तो वही वाली चीनी मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ। अब मैं इसको अच्छे से पीस लूँगी और हो गया है हमारा dragon fruit का मिल्क शेक बिल्कुल रेडी। बहुत ही यम लगती है, बहुत ही फिलिंग भी होती है, बहुत अच्छी लगती है। और इसका मतलब हेल्थ बेनिफिट्स तो मैं क्या ही बताऊँ, बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स है। देखिए पिंकी पिंकी दिखने में भी कितनी प्यारी लग रही है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर, कर दीजिएगा। Thank you.